सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरू जी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों Walkie Talkies के बारे में तो आप सभी ने सुना होगा आप सभी ने देखा होगा उनको काम में आते हुए एक्शन में और सोचते होगे कि यार अभी 2017 में हम क्यों इस पुरानी सी टेक्नलोजी व काम में ले रहे हैं तो आज दोस्तों आप इस वीडियो को आगे देखते रहे हैं और मैं आप से बात करने वाला हूँ Walkie Talkies के बारे में नमशकार दोस्तों मेरा नाम है Gaurav आप देख रहे हैं टेक्निकल गुरू जी चले शुरू करते हैं दोस्तों चांसिस बहुत ज्यादा है कि जो आप इस वीडियो देख रहे हैं वो देख रहे हैं अपने ब्रैंड न्यू चमकते हुए 4G, SuperG, HighG, 5G स्मार्टफोन के उपर और सोच रहे हैं कि 2017 में Walkie Talkie वो खर-खर करने वाला रेडियो इसकी हमें क्या जरुरत है दोस्तों जरुरत है क्योंकि जो concept है वो बिलकुल अलग है आपका mobile phone है जो Walkie Talkie है वो Walkie Talkie है आपका phone बिना network के किसी paperweight सादा कुछ काम करने सकता लेकिन जो Walkie Talkie है वो अपना खुद का network create करता है और ऐसे में आप अपनी team तक बड़े ही आराम से मुफ्त में पहुँच सकते हैं दोस्तों दें कि होता क्या है जो concept of Walkie Talkie का ये कोई आज की बात नहीं है यहाँ पे हम पहले पहले बहुत पहले World War 2 के जमाने से इसको काम मिले रहे हैं जहाँ पे दोस्तों जो रेडिय उनिट थी वो अपने पीछे एक backpack, टांगे, बड़ी सी बैटरी, लंबा सा हैंटीना साथ-साथ घूमते थे जिसे दोस्तों जो military है वो आपस में communicate कर पाती थी आज की डेट माने दोस्तों बहुत सारे पुलिस, बहुत एक common example है जहाँ पे उनके पास में चोटी उनिट होती है जहाँ पे कुछ-कुछ messages आता रहते हैं, बिसिकली बात होती रहती है तो उसका complete concept क्या है? दोस्तों concept यह है कि यहाँ पे आपको हर एक walkie talk unit के अंदर मिलते हैं कुछ similar components जैसे कि सबसे प्राव दोस्तों होता है एक trans receiver यानि कि एक transmitter और एक signal receiver उसके अलावा है loud speaker, battery, कुछ circuitry, microphone और एक push to talk वाला button दोस्तों यहाँ पे देखिए होता क्या है, माल लीजिए आपकी team में 10 members हैं अब जो दोस्तों 10 members हैं, वो एक छोटे area के इंदर spread out हो चुके हैं कोई यहाँ खड़ा है, कोई वहाँ खड़ा है, कोई 500 meter दूर खड़ा है आपको सब के साथ में एक साथ बात करनी है तो सभी ने अपनी जो walkie talk के units हैं अपने पास रखी हैं सब दोस्तों एक common channel decide कर लिया है यानि कि एक common frequency जिसके उपर बात होने वाली है माल लीजिए 465 MHz अब दोस्तों सभी ने क्या किया, अपनी अपनी units के इंदर उसको set कर लिया उसके बाद में माल लीजिए अगर किसी एक इंसान को बाकी पूरी टीम तक पहुँचना है तो वो सिर्फ उस push-to-talk वाले बटन को दबाएंगे दबाते ही दोस्तों उनका जो walkie talkie है वो आजाएगा listening mode में वो जो message बोलेंगे वो पहुँच जाएगा उनकी पूरी टीम के पास में और उसके बाद में टीम में से कोई भी इंसान उसका जवाब भी दे सकता है जो वापिस सभी तक पहुँच जाएगा तो basically आप अपने एक छोटे area में खुद के signals को create कर रहे हैं वाकी टॉकी से और बड़े ही आराम से सभी से बात कर पा रहे हैं यहाँ पर दोस्तों देखिए जो concept है range का वो depend करता है कि आपके antenna में दोस्तों क्या strength है तो जो आपको मिलते हैं खिलोने वाले बच्चों वाले वो दोस्तों होते हैं कितनी powerful है अब यहाँ पर यह तो इसका होगा common example इसके लगा दूस्तों example एक और यह भी है कि माल लिजिए आपको अगर अपनी team में एक एक इनसान से एक एक बार में बात करनें तो माल लिजिए एक film shoot हो रही है जहाँ पर दूस्तों एक sound वाला बंदा है एक light वाला बंदा है एक director है मतलब सब लोग जहाँ जहाँ पर खड़े हैं अलग-अलग अपना अपना काम सबाल रहे हैं और ऐसे में आपको किसी एक को बुलाना है किसी एक से कुछ पूछना है तो यहाँ पर दूस्तों क्या किया उसके बाद में अगर मैं कुछ बोलूँगा तो वो सिर्फ message उसी तक जाएगा और उसके बाद में हम दोनों आपसे में बात कर पाएंगे और बात करते समय याद रखना कि आपको sentence खतम होने के बाद में अपनी बात के आगे over कहना है ताकि मालूम चले है सामने इनसान को कि आप अपनी बात पूरी कह चुके है और उसके बाद में सामने से जवाब आएगा जब बात पूरी खतम हो जाएगी तो आपको बोलना है over and out जो की है simple radio manners दोस्तों यहाँ पर इसके अलावा जो concept है वो military के इंदर पूरी सा अलग बन जाता है because military वगरे में, police वगरे में आप यह नहीं चाहेंगे कि भाई जो आपका message है वो रस्ते में कोई भी अपना लगाए antenna और सुन ले तो यहाँ पर दोस्तों encryption हो कामने लेज़ता है बड़े आराम से मालीजी यह police है, वो पूरे शेहर में फैली है सभी जो है, वो एक common challenge को कामने लेज़ता है मालीजी अगर कोई इंसान भागा है, यहाँ से किसी को पकड़ना है, तो सभी जो है अपना-पना update दे सकते हैं, instant जो है आप messages को transfer कर सकते हैं तो यह एक बहुत ही कमाल की चीज़ है walkie-talkie की, आप factories में लेजिए दोस्तों, आप बड़े business में लेजिए, यहाँ पर मतलब अलग-अलग जगेहों पर आप जंगल में जा रहे हैं, hiking करने आपको जाना है, Amazon में अनकोंड़ने के लिए तो यहाँ पर मतलब, अलग-अलग scenarios में walkie-talkie जो हैं, वो definitely mobile phone से भेतर हैं, आपको एक अच्छी battery life मिलती है हाँ, mobile phones पे भी आपको कुछ apps के जरीए वो functionality मिल जाती है लेकिन जो एक traditional stand-alone walkie-talkie unit है वो कभी भी दोस्तों mobile phone replace नहीं कर सकता, because उसका काम अलग है यहाँ पे आप 4G में भाई, डाउलोड को रोना है apps के दान में games को लिए, जो walkie-talkie है उसका काम है, सिर्फ और सिर्फ communication का जहाँ पे अकसर दोस्तों यह भी दिखा रहता है बहुत बार, कि जो loudspeaker और mic है, वो भी single unit बन जाती है, मतलब cost cutting के लिए एक ही चीज है, वो loudspeaker काम भी कर रही है वो mic का काम भी कर रही है, depending कि आपने push-talk वाले बटन उसको दबा रखा है या नहीं कुछ दोस्तों cases में यहाँ पर यह अलग-अलग भी होती है यह analog भी होते है, डिस्टल भी होते है याने कि आप बस इतना समझिए, walkie talkie मतलब खुद का अपना radio, button दबाओ और जो जो लोग उस channel पे हैं, जो जो लोग उस channel को काम भी ले रहे हैं, उन तक आप अपनी बातें पहुचा सकते हैं, और ऐसे में कई बार यह भी हो सकता है कि आपका जो पोडोसी है, वो भी same channel काम मिले रहे है अपने घर में बच्चों के साथ में खेलने के लिए आपके वासे जो walkie talkie है, वो भी same channel पे सेट है तो आप भी वो message पढ़ पाएंगे, तो ऐसे में basically होगा यह कि आप अलगले channel को कामिल हो, जिससे interference जो हो कम हो और अलगले आपके frequencies की range है, जिनके थुरू आप अपने communication को सिर्फ अपना बना सकते है दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपके वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपके वीडियो को भी तक लाइक के शेर नहीं किया, तो लाइक भी कर दिजिए और शेर भी कर दिजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना लोगले मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए सब्सक्रादम